ते आप मंत्री आतिशी ने कहा है कि दिल्ली दे मुख मंत्री अर्विंद केजरिवाल अते आप विदाय का विचकार मीटिंग होई है जिस दे वेच नेतावा दी एक मत सी कि जेकर मोधी सरकार अर्विंद केजरिवाल नू गिरफ़तार कर लेवे ताभी ओना नू अस्तीफा नहीं देना चाईदा है जे उना नू जेल पे जिता जानदा है तावी ओ दिली दे मुख मंत्री ही बनन रहेंगे जे लोड पही तासी अदालत देवेच जावांगे जे कर ओते हार जेल वीच है तासी ओते कैबिनेट मीटिंग करांगे जेल देवेच फाइला पे जन देलाई अदालत तो भी इजाज़त लवांगे डास देए की बड़ा ब्यान दिता गया है आतिशी दा सीम केजरीवाल नू लेके अर्विन केजरीवाल जी दिल्ली के मुख्य मंतरी की मीजिंग आमादमी पार्टी के विधायक दल से हुई और विधायक दल की एक मत आवाज थी एक मत राय थी के अर्विन केजरीवाल जी को चाहे मोदी सरकार गिरफतार भी कर ले लेकिन उन्हें दिल्ली के मुख्य मंत्री पत से स्तीफा नहीं देना चाहिए दिल्ली के लोगों ने अर्विन केजरीवाल जी को वोट दिया है अर्विन केजरीवाल जी को मैंडेट दिया है तो किसी जूटे तरीके से भारतिय जंता पार्टी जो सरकार गिराना चाहती है दिल्ली के जंता के भरोसे को तोड़ना चाहती है उनके शड्यंत्र में आमादमी पार्टी नहीं आएगी अर्विन केजरीवाजी दिल्ली के मुख्य मंत्री है चाहे उन्हें जेल भेज दिया जाए वो दिल्ली के मुख्य मंत्री रहेंगे आम आदमी पार्टी ने आज तक ना एक रुपे का भरष्टाचार किया है ना एक रुपे का भरष्टाचार करेंगे हम इमानदारी से पार्टी चलाते हैं हम इमानदारी से सरकार चलाते हैं लेकिन ये भारती जनता पार्टी का शड्यंतर है कि वो दिल्ली में चुना नहीं जीत पाते हैं तो आम आदमी पार्टी के विधायकों को, मंत्रियों को, मुक्य मंत्री को जेल भेज कर दिल्ली की सरकार गिरा देंगे दिल्ली की सरकार को डीस्टेबल हाइस कर देंगे आम आदमी पार्टी को तोड़ने की कोशिश करेंगे हम दिल्ली के लोगों के मैंडेट का सम्मान करते हैं दिल्नी के लोगों ने अर्विंद केजरीवाल को मुख्यमंतरी चुना है लोग तंतर में जनता का अधिकार है ये चुनना कि उनका मुख्यमंतरी कौन होगा और जनता के इस अधिकार को भारतिय जनता पार्टी जूटी साज़िश करके नहीं चीन सकती है जरूरत पड़ेगी तो हम कोट जाएंगे हम कोट से परमिशन लेंगे तिहाड जेल में अगर होगा तो वहाँ पे हम कैबिनेट की मीटिंग करेंगे जरूरत होगी तो हम कोट से परमिशन लेंगे जेल में सारी फाइलें भेजने की लेकिन अर्विंद केजरीवाल जी ही दिल्ली के मुख्यमंत्री रहें ये सब विधायकों की एकमत राय है पर आज तक ऐसा कभी हुआ ही नहीं है कि किसी एक सरकार ने दूसरी सरकार को E.D. के माध्यम से गिराने की कोशिश करी हूँ भारती जनता पार्टी ने अर्विंद केजरीवाल की सरकार को गिराने की हर कोशिश कर ली विधायकों को डराया, धंकाया, पैसा ओफर किया, जेल में डाला लेकिन आज तक आम आदनी पार्टी का एक भी विधायक नहीं पर भाती है जनता पार्टी के नेता तो रोज टीवी आके रोज टीवी पर आके धमकी देते हैं कि अगला नंबर केजरीवाल का है, केजरीवाल जेल में जाएगा, बोलते ही है ना तो ये बिलकुर साफ है कि जो E.D. और C.B.I. की सारी कारस्थानी है वो किसी इंवेस्टिगेशन से नहीं चुड़ी हुई है, वो सिर्फ और सिर्फ एक राजनेतिक शड्यांतर है और हम इस राजनेतिक शड्यांतर को सफर नहीं होने देंगे, हम कोर्ट से कहेंगे कि जब मुख्यमंतरी जेल में हैं, तो अधिकारियों को भी जेल जाना पड़ेगा, फाइलों को भी जेल जाना पड़ेगा